अपनी बातचीत को फंडामेंटल नज़रिए से आगे लेके चलते हैं, लेकिन ये किसने कहा है कि फंडामेंटल्स में आप ट्रेड नहीं कर सकते? तो हम ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट दोनों के एक्सपर्ट को लेके आए हैं। आज हमारे साथ हमारे शोज़ में, हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं sanjiv bhasin जी, अपने बेहतरीन शेयर एक से एक डिस्कस करने के लिए। भसीन साहब गुड मॉर्निंग, शुक्रिया आज आने के लिए। भाई ये बाजार जो है ना बहुत लुका छिपी खेल रहा है। इनफैक्ट आप भी जो है हल्का सा कॉशियस हुए थे और आपने कहा भी था सब बहुत मोटा मुनाफा जहां जहां बन रहा है लेते चलो। दो तीन दिन साइडवेज गया, थोड़ा सा घटा, लोगों को डराया, शॉर्टिंग चालू हुई और खट कल वन साइडेड भाग गया। कैसे अप्रोच कर रहे हैं आप इस समय?
Good morning Ajay, good morning Priyanka. देखिए, बाजार के दोनों रूप हैं, trader and the investor.
Sure
Investor and trader never mix themselves, but keep your emotions one side, you are here to make money. And secondly, the volatility is your friend.
Ji.
This is a bull market, Ajay. Three days decline gets arrested in one day.
सही कहा,
So simply put, आपने कोई भी चीज ले ली, दो दिन आपने डिफरेंस दे दिया, तीसरे दिन आपको पैसा आएगा। ये बुल मार्केट होती है। जब वो तीसरे दिन आपको लॉस लगे, then expect the you know the the trend to change. But अभी ऐसा कुछ नहीं दिख रहा। आपको सही में कॉशन किया था कि twenty one nine hundred, forty nine thousand on the Bank Nifty was slightly overdone.
हम्म, किया था
Now we are seeing again the the pull back and FIIs have just started. अभी तो मेरे को लगता है सारा महीना वो Buying करेंगे, because आपके लिए सब कुछ is going positive and we know earnings is going to be the next trend setup, but banks are in the best place ever.
जी
कब आपने देखा PSUs hit all time highs and large caps in banks now starting to play up. So मुझे अभी भी बैंक्स में ही मैं ज़्यादा रुझान रखूंगा and I think large cap private banks is where you should be putting your money.
जी। मैं बैंक्स पे आपसे बातचीत आगे लेके चलना चाहूँगा, लेकिन एक सेक्टर, एक बड़ी खबर आई है, वो है चार हज़ार करोड़ का ग्रासिम का राइट्स इशू। और आप ग्रासिम को बहुत पहले से ट्रैक कर रहे हैं, काफ़ी नीचे से आप ट्रेल करवा भी रहे हैं। लेके आइए, ग्रासिम का एक तरफ राइट्स इशू आया, दूसरी तरफ ग्रुप के जो चेयरमैन हैं उन्होंने कमेंट्री भी दी है। कुमार मंगलम बिरला जी ने ये कमेंट्री दी है, कैपेक्स साइकिल के ऊपर काफ़ी अच्छी बात बोली है। ऑफकोर्स उन्होंने बोला है कि जो विकसित भारत का जो आइडिया है, जो हाँ, मोदी जी लेके चल रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री, वो इंटायरली पॉसिबल है, वो किया जा सकता है और अचीवेबल है तीस से चालीस साल में उस डायरेक्शन में, स्पेशली क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर में काम काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, कैपेक्स में ज़्यादा काम हो रहा है। और इनकी बड़ी कंपनी, इस ग्रुप की बड़ी कंपनी ग्रासिम है, जो सीमेंट और पेंट, अब आगे जाते हुए पेंट कारोबार में भी उतर रही है। और यही सारा पैसा चार हज़ार करोड़ का बड़ा राइट्स है, इन टाइटल में भी है, वो उसी कारोबार के अंदर लगाया जाएगा। तो ये एक इंफ्रा प्ले भी है काफ़ी हद तक। आप ग्रासिम पे इस भाव से क्या आपका व्यू बन रहा है संजीव जी? और दूसरा, अगर कुछ लोग लेके बैठे हैं तो उनको तो राइट्स का इंटाइटलमेंट है, तो क्या राइट्स में लेना भी आप अप्लाई करना बोलेंगे?
हाँ बिल्कुल, देखिए ऑल्सो आपने जो कहा Cement Mates तो holding company because it has the largest stake in UltraTech, And it's in VSF, viscose staple fiber में it's the third largest in the world, not in India. In India it's the largest player. तो उसके ancillary businesses are doing extremely well और Grasim sum of parts is a very very attractive stock. लेकिन राइट से डाइल्यूशन होएगी और उसका फायदा भी बता दूं, आधा राइट का पैसा because it owns almost eight percent in Vodafone will go into Voda और उन्होंने कमिट किया हुआ है by the end of thirty first January there will be almost one billion dollar of infusion of capital because starting point will be two three thousand which will come through this rights and and there will be another buy. So either way Vodafone stands to gain. But Grasim में थोड़ा सा लंबा नजरिया रखिए, the stock is almost more than doubled from those 1200 to 2200 level. I still am very very optimistic on this stock और राइट्स को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।
बिल्कुल, ये आपने क्लैरिटी ऑफ थॉट से बता दिया क्योंकि बड़ा राइट्स है, ग्रासिम ट्रेडर, एचएनआई सब तरह के लोगों से काफ़ी रुचि रखते हैं लोग, तो ये एक बड़े स्टॉक पे राय आती हुई।
हम्म, ऑल राइट। लेकिन संजीव जी, आपकी कल की बात तो हमें बिल्कुल सुबह ही याद है कि आपने कहा था आज दोपहर में रिबाउंड दिख जाएगा। सारे सेक्टर्स में इतनी स्ट्रेंथ दिखाई दी, रियल एस्टेट तो आउटलायर था। इनफैक्ट इतनी जबरदस्त तेजी होने के बाद भी रियल एस्टेट को कैसे अब अप्रोच करें ट्रेडर्स?
तो पहली बात, रियल एस्टेट में तो दोनों ट्विन इफेक्ट है। एक तो आपकी वजह से सोने का भाव बढ़ रहा है <laughs> क्योंकि आपने होल्ड करके रखा है। नहीं प्रियंका, हमको तो अपने घर की लक्ष्मी को मानना है जिसने पचास साल सोना रखा, अजय उसने रोज थोड़ी भाव देखा है, तभी आज तिरसठ हजार रुपए पे आप चमक रहे हो।
सही बात,
आप और मेरी कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये तो घर की आपकी लेडीज का हाथ।
सही बात, सही बात है। इंडियन हाउस होल्ड में कितने हजार टन,
तो ये अरे पूछो ही मत सर, पूछो ही मत। जैसे 2000 के नोट जब निकले थे तब लेडीज के अकाउंट से पता लगे थे, ऐसे ही सोना कभी भगवान ने किया तो नहीं।
सही बात है।
दूसरा, रियल एस्टेट के साथ स्टॉक मार्केट भी तिहत्तर हजार है। The wealth effect is seeing leverage into you know residential. The first time users anyway are buyers, but I see a little bit of froth because builders are now coming out at premiums which are unsustainable. Take home some money. I mean, I have been very bullish on DLF, Godrej and Sobha from very much lower levels.
hmm,
We are taking some chips off the block because we think all the pricing of the good times are already there.
ये बहुत अच्छी बात हुई। आप रियल एस्टेट पे इन भावों से इंक्रीमेंटली पॉजिटिव नहीं, आप थोड़ा कंजर्वेटिव स्टांस ले रहे हैं। ये एक बहुत डिफरेंट डिफरेंशिएटेड व्यू आ रहा है संजीव जी से, जो करीब डेढ़ दो साल से रियल एस्टेट में लॉन्ग करवा रहे हैं, गोदरेज प्रॉपर्टी पता नहीं 800-900 लेवल से और दूसरे स्टॉक्स भी। लेकिन कल का जो मूव आया है उसके बाद संजीव जी कह रहे हैं अगर आपका मोटा मुनाफा कहीं बन रहा है, थोड़ा चिप्स ऑफ द टेबल लेके चलें, बहुत सारी पॉजिटिविटी अब कैप्चर भी होती हुई नजर आ रही है। इंटरेस्टिंग। चलिए बैंक से जाते हैं एक बार वापस। आ, ये जो प्राइवेट सेक्टर लार्ज बैंक्स हैं जिस पॉकेट पे आप काफ़ी बुलिश हैं, मैं इनका वैल्यूएशन देख रहा था, ये भी अभी 9-10 टाइम पीई पे मिल रहे हैं।
पीएसयू बैंक की तो बात ही मत करिए, वो चार पाँच के पीई पे मिल रहे हैं। तो कैसे कॉम्बिनेशन बना के चले?
तो आपने बहुत अच्छा फरमाया। देखिए, एक तो रियल एस्टेट का अगर आपने कॉन्ड्यूट करना है तो बैंक्स लीजिए, because उनके लेंडिंग रेशियोज बढ़ने ही बढ़ने हैं।
हम्म
Real estate is the best, mortgage lenders are the you know universally the best because आपके पास एसेट है। तो I think ICICI का आपको फैक्ट दूं, ऑलमोस्ट सात लाख करोड़ की मार्केट कैप है, जो मुझे लगता है is going to hit hundred billion dollar club. The first entrant fourth company will be ICICI Bank.
ICICI bank,
Hmm. That means there is a 15 to 20% upside in ICICI. Secondly, Priyanka, it trades at 2.85 price to book.
Okay
IREDA three times trade करता है और REC PFC भी। Thirdly, Ajay ji, 150 billion dollar के एडवांसेस हैं and you can't get the stock at this price.
हम्म
अगर कोई शेयर मुझे इस भाव पे चमकता है वो है ICICI Bank.
हम्म
Plus I want to be in safety, I want to be in large cap which give me comfort of earning, visibility, and I am playing India on that route. Second is Kotak Bank, जहां मैं रिपीटेडली कह रहा हूं, sum of parts of uncertainty of uh, Uday Kotak going and the new person has ended.
Hmm
There all verticals from insurance to broking to AMC are doing roaring business, and AMC by the way is not getting a valuation because not listed. लेकिन I think at 1850 Kotak can easily give me 2100. So that is another large cap.
okay,
And last but not least DCB Bank, जो प्रियंका जी आपको 120 पे कहा, एक सौ सैंतीस पे प्रमोटर आगा खान ने ग्रुप पे दिया है।
हाँ हाँ,
और आप ये लेके चलिए, DCB does 50% of the business, more than 50% जो L&T finance करता है in two wheeler and three wheeler financing, and they have a better margin and better capital adequacy. L&T Finance at 171 is become very expensive, DCB is very cheap.
Okay,
तो एक सौ पिचासी से ढाई सौ रुपए का भाव आपको इन ट्रांचेज आएगा। पहला टारगेट एक 185 शायद इस महीने आ जाए, लेकिन ढाई सौ रुपए इसमें अगले चार महीने में आएगा आएगा।
मैं एक क्विक फॉलोअप डीसीबी पे लेना चाहता हूँ। मैं देख रहा था इनके इंटरनल, जब से आप तीन चार दिन से इसके बारे में बात कर रहे हैं, आगा खान ट्रस्ट जो इनके प्रमोटर हैं, उन्होंने ये भी कहा है कि वो स्टॉक में अपना स्टेक बढ़ाना चाहते हैं। ये भाव इसका पंद्रह साल से यही भाव है लगभग, और कहीं ना कहीं इनके रिटर्न रेशियोज में भी दबाव बना रहा। आपको लगता है कि ये दो तीन आगे क्वार्टर्स में इनके रिटर्न रेशियोज इंप्रूव होंगे, हो सकते हैं, आरओए बढ़ सकते हैं डीसीबी में?
करेक्ट। और less than one time price to book आपको कहां मिलेगा?
हम्म तो सारी नेगेटिव्स हैं इसमें।
साथ में सारे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियोज उसके इन लाइन है। एंड अगर प्रमोटर पैसा डाल रहा है अजय जी, तो और मुझे को क्या देखना है, वो भी एट अ प्रीमियम, उसने डिस्काउंट पे नहीं लिया, वो प्रीमियम पे डाल रहा है।
हम्म
ऑल राइट, ये तो बात बैंक्स की हुई। संजीव जी, tata motors पे भी एक बहुत बड़ी रिपोर्ट आई है। आप साढ़े सात सौ, last year I think it was a year of Tata Motors. Autos में सारे स्टॉक चले, लेकिन टाटा मोटर्स की एक्सेप्शनल मूव थी। साढ़े सात सौ के लेवल के बाद भी अब साढ़े नौ सौ को आई किया जा रहा है। आप इस वक्त ऑटो में सबसे सेफ बेट या फिर एक प्रिफर्ड बेट क्या देख रहे हैं?
अशोक लीलैंड, अब ये जो रिपोर्ट आ रही है ये उनसे है जिन्होंने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, तो आप थोड़ा सा <laughs> ध्यान रखिए। You know why Priyanka, simply put, Tata Motors is a liquid stock, it has a global presence. किसी ने बाहर से लेना है तो he will obviously prefer the large cap.
बट मैं आपको कह रहा हूँ दावे से अशोक लीलैंड ढाई सौ रुपये जाएगा और उसमें कोई दो राय नहीं।
ओके
वो आपको अपने आप बता रहे हैं कि बसेस की demand is is the highest they've seen in the history of the company. A B, जितने आप इंडिगो के प्लेन्स और फ्लाइट्स जो है वो सब blue bus Ashok Leyland. Third, their EV and their CV sector, they are eating into the market share of Tata Motors. Sum of parts at 175, Ashok Leyland has the potential to hit 250. That's my top pick in the auto space.
Okay, alright, ये तो बहुत क्विकली हमने ले ली, लेकिन आज के कोई स्पेसिफिक ट्रेड्स तो नहीं है संजीव जी जो रह गए हैं?
ठीक है,
पहली बात आपको ये भी अपडेट बता दूं कि आपको मैंने कहा था एसएमई आईपीओ आएगा 93 पे इलेक्ट्रोफोर्स, अजय जी 134 हो गया, वो सर्किट पे खुला नहीं है। <laughs> तो इन्वेस्टर ने पैसा कमाया है जो अगर लेके रखेगा, और लेके रखने का मतलब है कि आपको थोड़ा सा कॉन्ट्रेरियन पढ़ना पड़ेगा। These stocks are making lot of business. मैंने आपको uh, पहले भी बताया है कि हाँ, top picks continue to be ICICI Bank and Kotak Bank, and I would follow up that three stocks must be added in this uncertainty and volatility of metals.
ठीक है,
Mm. Tata Steel, Nalco and NMDC. Tata Steel is headed to 180, NMDC is headed to 300 and Nalco is headed to 200. अब ये नहीं कि रोज ये दूसरे दिन हो जाएंगे,
पर directionally, directionally
positional है।
directionally they are good.
ठीक,
और मेरा डार्क हॉर्स प्ले आज भी है जी। जी का भाव इस साल में साढ़े चार सौ रुपये आएगा अजय जी। जब आएगा आपके लिए मैं स्पेशली बॉम्बे आऊंगा और आपके
क्या बात है, शानदार। देखिए ये बात तो माननी पड़ेगी कि जिस दिन पहली बार इंडिकेशन आया था कि बात आगे बढ़ रही है, उस समय दो सौ, I think दो सौ से नीचे का भाव था, एक सौ नब्बे के आसपास था जब आपसे बात हुई थी।
185, 189 का भाव था सर।
दो सौ, दो सौ, दो सौ नब्बे का हमने फ़ोन किया था आपके साथ उस समय, दो सौ नब्बे का भाव है, वॉच पे रखिए। ये एफ एन ओ के हिसाब से अगर आप थोड़ा रिस्की हो जाता है क्योंकि दोनों साइड शार्पली मूव करता है, शायद इसको आप अपने पोर्टफोलियो में पोजिशनली लेके डिलीवरी खेलें वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया संजीव जी आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में जुड़ने के लिए।